हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं Shreyans Kothari लेके आया हूं दोस्तों एक शानदार किताब Raymond Murphy की Essential English Grammar। दोस्तों इतनी प्यारी किताब है, इतनी बेसिक किताब है, एलिमेंट्री इंग्लिश दोस्तों, बहुत बेसिक लेवल से जो इंग्लिश हमें सुधारनी है for all the elementary students, मजेदार एक किताब है दोस्तों। बहुत सारे यूनिट्स, ऑलमोस्ट 95 यूनिट्स हम लोग कर चुके हैं, 96 यूनिट पे आ चुके हैं, लगातार आगे बढ़ रहे हैं। बस आप ध्यान रखिए दोस्तों, लगातार हमारे साथ चलते रहिए। दोस्तों 96 नंबर यूनिट आ चुका है हमारा और देखते हैं ये क्या कहना चाह रहा है। At eight o'clock on Monday in April. मुझे लगता है ये टाइम के साथ कौन सा प्रेपोजिशन लगेगा, मेरी बात को समझिएगा, कौन से टाइम के साथ कौन सा प्रेपोजिशन लगेगा उसकी बात करेगा। जैसे एक एक करके आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग। यहां सबसे पहले आपको ए नंबर पे एक घड़ी नजर आ रही है, क्लॉक नजर आ रही है, और क्लॉक के ऊपर ही हमने लिखा है एट। अगर आप समझ पा रहे हैं, एट का प्रयोग घड़ी के साथ होगा ऐसा नजर आता है, जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, at eight o'clock, at eight thirty, ten thirty, at midnight etcetera इत्यादि। यानी जो भी हम समय इस घड़ी में देख सकते हैं वहां सभी जगह हमें एट का प्रयोग करना है, इससे यह पता चलता है। थोड़ा सा और अगर आगे बढ़े हम, आगे की तरफ चले हम, तो यहां नजर आएगा दोस्तों आपको एक ऐसा कैलेंडर जो एक्चुअली वार बता रहा है। हिंदी में वार कहते हैं, इंग्लिश में डे कहते हैं। आप देख सकते हैं on Sundays, on Mondays etcetera, on twenty fifth of April, on twenty six of June, on New Year's Day etcetera etcetera etcetera. यानी अगर सिंपल भाषा में कहूं तो कोई भी डे, यानी अगर किसी एक दिन की बात हो रही है, अगर घड़ी का समय है तो एट लगाइए। अगर कोई एक दिन है, वो दिन में डेट बता सकते हो आप, वो दिन में वार बता सकते हो आप, वो दिन में कोई कोई न्यू ईयर्स डे या for example the Independence Day, the Holi, Diwali, ऐसा कुछ भी, whatever. So my point is, अगर कोई एक सिंगल डे है तो ऑन लगेगा, घड़ी के समय के लिए एट लगेगा। और तीसरा आ जाता है दोस्तों आपका पूरा के पूरा कैलेंडर। यहां आप इस कैलेंडर में महीना यानी कि मंथ देख सकते हैं, पूरा के पूरा मंथ आप देख सकते हैं, in April, in June etcetera, in 1985, in 1750 etcetera, in summer, in spring etcetera. यानी हमारे सीजन भी इसमें आ गए। तो देखा हमने दोस्तों।
टाइम को धीरे धीरे इंक्रीज किया, छोटा समय था, एट लगाया, एक दिन पे आए, ऑन लगाया। जब वो मल्टीपल डेज हो गए, आप देख सकते हैं दोस्तों मल्टीपल डेज हो गए इनके अंदर, मंथ हो, ईयर हो या सीजन हो, जब मल्टीपल डेज हो गए तो हमने क्या लगाया, इन लगाया। इस बात को याद रखिएगा, बहुत काम आएगी कुछ देर में। आगे और चलते हैं दोस्तों बी की तरफ। वी से हम कहते हैं एट द वीकेंड, हिंदी में इसे कहते हैं सप्ताहांत। सप्ताहांत, सप्ताहांत का मतलब है एक सप्ताह जब अंत में आ रहा है, वीक एंड हो रहा है, सैटरडेज संडेज की बात कर रहे हैं, तब हम एट लगाएंगे। Are you going away at the weekend, क्या तुम वीकेंड पे? और वीकेंड में मैंने देखा दोस्तों बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है, सर इन द वीकेंड लगाएं, ऑन द वीकेंड लगाएं, क्या करें? तो यहां पे क्लियर हो गया है, एट द वीकेंड लगाएं। नाइट एक स्पेशल केस है, at night, I can't sleep at night, मैं तो रात को सो ही नहीं पाता हूं। एट क्रिसमस, एट ईस्टर, ये दो ऐसे फेस्टिवल हैं जहां ऑन की जगह हमें एट लगाना है। Where will you be at Christmas, on Christmas अगर आप लगा रहे हैं तो ऑन क्रिसमस डे लगाएंगे। एक बहुत विशेष बात यहां दे रखी है, अगर आप ऑन क्रिसमस लगाएंगे तो ऑन क्रिसमस डे लगाएंगे, अदरवाइज हम एट क्रिसमस की बात करेंगे। एट द एंड ऑफ, अगर आप ध्यान से देखें अंत में, एट द एंड ऑफ, अंत में, I am going on holiday, मैं हॉलिडे पे जा रहा हूं। At the end of October, October माह के अंत में, एट द एंड ऑफ। तो दोस्तों at the weekend, at night, at Christmas, at the end of, और लास्ट वर्ड है at the moment. At the moment का मतलब है उस क्षण, इस क्षण, यानी are you busy at the moment, इस क्षण तुम बिजी हो क्या, व्यस्त हो क्या? क्या ये बात समझ आ रही दोस्तों? आगे बढ़ते हैं सी की तरफ। ये सारी चीजें दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण हैं, ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कंप्लीट चैप्टर कर लिया तो किस टाइम के साथ कौन सा प्रेपोजिशन लगाना है एकदम क्लियर हो जाएगा। देखते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सी नंबर क्या कह रहा है? सी नंबर कह रहा है in the morning, in the afternoon, in the evening. बस याद रहिएगा नाइट के साथ लगाते हैं एट नाइट, अदरवाइज जो मॉर्निंग इवनिंग आफ्टरनून है उसमें इन और द दोनों लगेंगे। I always feel good in the morning. Do you often go out in the evening, in the afternoon. ये तीनों वर्ड्स के साथ इन और द दोनों का प्रयोग करना है। लेकिन बट अगर ये मंडे मॉर्निंग है।
ऑन लगाएंगे मंडे के अनुसार, ऑन मंडे मॉर्निंग, ध्यान रखिएगा ऑन मंडे मॉर्निंग। ठीक इसी प्रकार से on Tuesday afternoon, on Friday evening, on Saturday night, ऐसा जो भी अगर टाइम इस प्रकार से दे रखा है, एक डे दे रखा है वीक का और उसके साथ इवनिंग मॉर्निंग लगा रखा है, ऑन का प्रयोग करेंगे। I am meeting जिल, मैं जिल से मिलने वाला हूं ऑन मंडे मॉर्निंग। ध्यान रहे दोस्तों, ऑन का प्रयोग करेंगे। Are you doing anything on Saturday evening? तो यहां पे हमने सारी चीजें देखी, मैं हल्का सा रिवीजन करवा देता हूं। हमने घड़ी के टाइम के साथ एट लगाया, डे के साथ ऑन लगाया, मंथ के कह दीजिए आप, उसके बाद ईयर कह दीजिए, सीजन कह दीजिए, वहां इन लगाया। यहां शुरुआत में हमने देखा at the weekend, at Christmas, यहां कुछ ऐसे वर्ड्स थे जहां एट लगाया, मॉर्निंग इवनिंग के साथ इन द लगाया, और लास्ट में अभी हमने जो देखा है on Monday morning, on Monday evening. तो ये सारी चीजें दोस्तों दिमाग में फिट कर लीजिए आप लोग। अभी भी थ्योरी पार्ट खत्म नहीं हुआ है, थ्योरी का एक पोर्शन और बाकी है, सीधा लिए चलता हूं वहां पे। ध्यान से देखेगा, अगर हमने कहा तो इनके पहले एट, ऑन या इन का प्रयोग नहीं करना है। जो आगे हम बताने वाले हैं उसमें याद रखना है, ध्यान रखना है, एट, इन या ऑन किसी प्रेपोजिशन का प्रयोग नहीं करना है। जैसे दिस, जैसे this morning, this week, are you going out this evening. This का मतलब क्या है? इस। दिस का मतलब है इस। क्या ये बात दिस इंग्लिश में है, इस हिंदी में? तो हम ये कहना चाह रहे हैं, क्या आज इवनिंग में, इस इवनिंग में अपन कहीं तुम बाहर जा रहे हो? तो आपने देखा होगा दोस्तों ये गोइंग का आउट है। हमने जो टाइम के पहले इन लगाना है, ऑन लगाना है, एट लगाना है, कुछ भी नहीं लगाना है। ठीक उसी प्रकार से लास्ट में, last August, last week, at the end में तो एट आया था, वो एट द एंड था। लास्ट यानी पिछला अगस्त, अगर मैं कहूं the garden was lovely last summer, पिछले समर में, पिछली गर्मियों में बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुंदर गार्डन था। नेक्स्ट यानी अगला, next Monday, next week, I am going on holiday next Monday. ये ध्यान रखिएगा, गलती से भी ऑन नेक्स्ट मंडे मत बोल दीजिएगा। ठीक उसी प्रकार से एवरी डे और एवरी वीक एक्सेट्रा। तो इन सभी पे ध्यान रखना है आपको, किसी प्रेपोजिशन का प्रयोग नहीं करना है। मेरी बात को समझिए, किसी भी प्रेपोजिशन की जरूरत ही नहीं है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं कहानी को, आखिरी बात पे आ जाते हैं।
ध्यान से देखिएगा दोस्तों, अगर पांच मिनटों में ये काम हो रहा है, मतलब अभी एक बज के पंद्रह मिनट, सवा एक हुए हैं और एक बज के बीस मिनट में ये काम होगा, तो हम क्या कहेंगे? In five minutes, in a few days, in six weeks, in two years इत्यादि एक्सेट्रा। एग्जाम्पल देखिए, hurry the train leaves in five minutes, यानी अभी से फाइव मिनट्स फ्रॉम नाउ, अभी से पांच मिनट में ये ट्रेन निकलने वाली है, इन फाइव मिनट्स कहते हैं हम लोग। ठीक उसी प्रकार से good bye, I will see you in a few days from now, यानी कुछ दिनों में मिलेंगे, अभी से कुछ दिनों में मिलेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ थ्योरी देखा, बहुत बेसिक चीज को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करी, ये बहुत जरूरी है। और उससे भी जरूरी पता है क्या है दोस्तों, उससे भी ज्यादा जरूरी है आप थ्योरी के बाद प्रैक्टिकल करिए, क्वेश्चंस करिए। दोस्तों क्वेश्चन करने का बेसिक तरीका एक ही है कि जब भी मैं यहाँ पे कोई क्वेश्चन आपको करवाता हूं, आप पॉज कर लीजिए वीडियो को, एक बार उस एक्सरसाइज को स्वयं कर लें, फिर मेरे एक एक वर्ड को देखें। मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं दोस्तों, मैं जितनी बात बताता हूं उन सारी बातों पे गौर करेंगे तो डेफिनेटली अंग्रेजी इंप्रूव करेंगे। आपको सिर्फ एट, ऑन, इन का प्रयोग करना है इन शब्दों में। हाफ पास टू क्या लगता है आपको, क्या है ये half past two? Half past two को हिंदी में कहते हैं ढाई बजे हैं, दो बज के तीस मिनट हुए हैं। उसके लिए चूंकि ये घड़ी का समय है, एट आ जाएगा। वेडनेसडे एक डे है, ऑन आ जाएगा। 1987 एक ईयर है, इन आ जाएगा। एक सितंबर मंथ है, इन आ जाएगा। ये सारी चीजें हम कर चुके हैं दोस्तों, बस आप एक बार रिवीजन कर लीजिए। आप चाहें अभी एक बार पॉज कर लें, सारे आंसर कॉपी में कर लें और फिर मेरे साथ आंसर देख लें। दोस्तों 20 देखिए, यहां था सितंबर तो सितंबर के लिए इन लगाया, यहां है 24 सितंबर, एक डे हो गया, ऑन लगाया। थर्सडे ऑन लगाया। 11:45 घड़ी का समय है, एट लगाया। क्रिसमस डे याद होगा आपको, ऑन लगाया। क्रिसमस एट लगाया। The morning, in the morning. ये सारी चीजें दोस्तों हम थ्योरी में देख चुके हैं। आपको ये थ्योरी याद है या नहीं, समझ आई है या नहीं, उसकी जानकारी कैसे मिलेगी? सिर्फ इस एक्सरसाइज को करके। तो दोस्तों आराम से इस एक्सरसाइज को करें। चलिए आगे देखें हम आगे क्या कह रहा है। Friday morning, on Friday morning अगर आपको याद होगा, फ्राइडे के लिए ऑन लगाते हैं, मॉर्निंग के लिए इन द लगाते हैं। फ्राइडे मॉर्निंग अगर आ जाता है तो on Friday morning, on Saturday night.
एट नाइट, नाइट अगर अकेला आएगा तो at night. At the end आपको याद होगा, at the end, at the weekend, और विंटर पूरा एक टाइम है, इन विंटर। सारी चीजें दोस्तों मैंने आपको बताई, फिर भी आपको लगता है कोई डाउट है, हो सकता है मुझे पढ़ाते पढ़ाते कोई मिस्टेक मैंने कर दी है, नॉट टू वरी दोस्तों, कमेंट बॉक्स आपके पास है, उसे जरूर देखें, कंप्लीट देखें, अच्छे से देखें। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं। यहां पे अगर हम देखेंगे अगेन एट इन ऑन ही लगाना है, बट अब हमने इसको एक वाक्य का रूप दे दिया है, सेंटेंस का रूप दे दिया है। हम कह रहे हैं दोस्तों वेयर वर यू, कहां थे तुम 28 फरवरी को, ऑन आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? एक दिन की बात हो रही है, ऑन 28। I get up at आ जाएगा क्योंकि एट ओ क्लॉक एक, एट ओ क्लॉक क्या है, एक घड़ी का समय है, जो भी घड़ी का समय होगा एट का प्रयोग करेंगे। I like getting up early in the morning, आपको याद होगा मॉर्निंग के लिए इन द मॉर्निंग का प्रयोग करते हैं। I like getting up early, मुझे अच्छा लगता है जल्दी उठना मॉर्निंग में। माय सिस्टर गॉट मैरिड, मेरी सिस्टर की शादी हुई कब? मई के अंदर, इन में, मंथ है तो इन लगाएंगे हम। Diana and I first met, Diana और मैं कब पहली बार मिले थे? इन 1979, एक ईयर है 1979 लगाया हमने, इन लगाया। डिड यू गो आउट, अब आपके ऊपर है, देखिए ऑन ट्यूसडे भी लगा सकते हो और मेरा मानना है दिस ट्यूसडे भी लगा सकते हो। मैंने दिस को लगाया लेकिन हमको कहा गया है एट या ऑन या इन लगाओ, तो भैया फिर दिस ना लगाओ, फिर क्या लगाओ, ऑन ट्यूसडे लगाओ। Did you go out, again Tuesday में भी ऑन ट्यूसडे आएगा और ट्यूसडे इवनिंग में भी ऑन ट्यूसडे इवनिंग आएगा। ये दोनों चीजें अभी पिछले वाले में मैंने क्लियर करी है आपको, थ्योरी में भी क्लियर करी थी, ध्यान से देखेगा। डिड यू गो, क्या तुम गए ट्यूसडे को। दूसरा उसने कहा did you go out on Tuesday, यहां ऑन आ जाएगा, यहां ऑन ट्यूसडे इवनिंग आ जाएगा। Did you often go out, क्या तुम जाते रहते हो, ऑफन यानी अक्सर, कब, इन द इवनिंग। अगर इवनिंग आएगा तो इन द इवनिंग लगाओ, ट्यूसडे आएगा तो ऑन ट्यूसडे लगाओ, ट्यूसडे इवनिंग आएगा तो ऑन लगाओ। टाइम है, लेट्स मीट एट 7:30, 7:30 पे मिलते हैं हम लोग।
चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ाया जाए कहाँ रवा। चलिए देखिए दोस्तों, आई ऑफन गो, मैं अक्सर जाता रहता हूँ अवे एट द वीकेंड। आपको याद होगा वीकेंड के लिए एट द वीकेंड, वीकेंड का मतलब सप्ताहांत। I am starting my new job, मैं मेरा नया जॉब शुरू कर रहा हूं। कब? ऑन थ्री जुलाई, थर्ड जुलाई को मैं कर रहा हूं। We often go to the beach in summer. Summer एक यूं कह दीजिए सीजन है और सीजन के लिए इन लगाते हैं। हम अक्सर जाते हैं बीच पर समर में। George isn't here at the moment, इस क्षण, एट द मोमेंट का मतलब है इस क्षण तो यहां नहीं है भैया, इस समय यहां पे नहीं है भैया। Julia's birthday is in January, January एक मंथ है, इनका प्रयोग करेंगे। Do you work on Saturdays, शनिवार के समय काम करते हो क्या मेरे भाई? The company started in 1969। बात को समझिएगा, एक एक सेंटेंस को समझिएगा। ये कह रहा है द कंपनी शुरू हुई 1969 में, ईयर के साथ क्या लगाते हैं? इन लगाते हैं। I like to look at the stars, मुझे तारे देखना अच्छा लगता है एट नाइट, नाइट में। I will send you the money, मैं भैया पैसे भेज दूंगा। कब? At the end of the month, at the end of, याद होगा आपको। तो दोस्तों ये सारी चीजें हम पढ़ चुके थे, अभी सिर्फ रिवीजन किया है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ा जाए। ओके, लीजा की डायरी है अगले हफ्ते की और आपको देखना है कि भैया ये लीजा मैडम क्या करने वाली है। देखते हैं दोस्तों। She has to phone Chris, उसको क्रिस को फोन करना है। कब करना है क्रिस को फोन? ध्यान से देखेगा। क्रिस को phone, phone Chris on Friday, on Friday. क्या ये बात समझ आ रही है? हमने लिखा और कट कर दिया। She isn't doing anything special, वो कुछ भी स्पेशल नहीं कर रही है। कब? On Monday. मंडे को तो कुछ कर ही नहीं रही है भाई, खाली बैठी है वो, अपन मिलने जाके उनसे। चलिए आगे देखें हम। She has got a driving lesson, उसका ड्राइविंग का लेसन है। ड्राइविंग लेसन कब है? ध्यान से देखेगा। आ, वैसे तो थर्सडे को है, बट आप लिख सकते हो on Thursday at four o'clock. आप लिख सकते हो on Thursday at four o'clock. Four o'clock भी लिखा है, थर्सडे भी लिखा है। She is going to a party. अरे भैया पार्टी कब जाओगे? पार्टी तो सैटरडे नाइट ही जाओगे मेरे भाई। तो लिख सकते हैं ऑन सैटरडे इवनिंग। आप देख सकते हैं on Saturday evening. She is meeting Sam. Sam से कब मिल रही है भाई? सैम को मिल रही है, ध्यान से देखेगा, ऑन ट्यूसडे At 2:30 on Tuesday. कब मिलेगी? ट्यूसडे को। कब? एट 2:30। तो यहां आपने देखा दोस्तों, इस किताब के अनुसार, उसकी डायरी के अनुसार, उसके अपॉइंटमेंट्स के अनुसार हमने यहां किया। दोस्तों इस किताब की यही तो खास बात है, कुछ पिक्चर के फॉर्म में, कुछ अलग-अलग तरीके से आपको जितना आपने थ्योरी पढ़ा है उसका जरूर एप्लीकेशन यानी अप्लाई कहाँ करना है, कैसे करना है, वो बता दिए। चलिए दोस्तों आखिरी की दो एक्सरसाइज आ चुकी हैं, हम उन्हें कर दें। चलिए यहां देखते हैं इनका प्रयोग करना है कि भैया सात पच्चीस, सत्रह पच्चीस, पांच बज के पच्चीस मिनट हुए शाम के, ट्रेन निकलेगी साढ़े सा-, साढ़े पांच, यानी the train leaves in five minutes, पांच मिनट्स। एक्चुअली फाइव मिनट्स क्या है? In five minutes from now, अभी से लेके। अब मुझे लगता है दोस्तों ये तीन क्वेश्चन भी कर ही लेते हैं। इट्स मंडे टुडे, आज क्या है? मंडे है। I will phone you on Thursday, तो मंडे को छोड़ दो, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, यानी I will phone you in three days, in three days, तीन दिनों में करता हूं भाई। Today is fourteen June, exam, exam is on twenty eight June. तो चौदह तारीख आज है और अगले चौदह दिन में कब होने वाला है? एग्जाम होने वाला है। My exam is in fourteen days, is in fourteen days, चौदह दिन में मेरा एग्जाम है मेरे भाई। तीन बजे हैं, साढ़े तीन बजे टॉम मिलेगा, तो Tom will be here in half an hour लिख दो, इन थर्टी मिनट्स लिख दो, जो आपकी इच्छा। इन हाफ एन आवर लिख दो, इन थर्टी मिनट्स लिख दो, आपकी इच्छा। तो यहां हमने देखा दोस्तों किस तरीके से अभी से लेके कुछ समय में कैसे बताना है वो इनका प्रयोग करते हैं। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, आखिरी एक्सरसाइज पे आ जाते हैं। दोस्तों ये वही एक्सरसाइज है, एट ऑन इन का प्रयोग होगा और कुछ कुछ जगह कुछ भी नहीं लगेगा। कुछ जगह तो एट एंड ऑन में से एक लगेगा और कुछ जगह कुछ भी नहीं लगेगा। जैसे I am leaving on Friday, Friday आया है ऑन लगाएंगे, मैं जा रहा हूं फ्राइडे को। I am leaving next Friday, next Friday का मतलब है कोई प्रकार का प्रीपोजिशन नहीं लगाना है, लास्ट, दिस, नेक्स्ट, कोई प्रीपोजिशन आपको नहीं अप्लाई करना है। आई ऑलवेज फील टायर्ड, मैं तो हमेशा थक जाता हूं। कब? इन द इवनिंग, दिन भर काम करता हूं, रात को थक जाता हूं, शाम को। Will you be at home, क्या तुम घर पे होंगे? इन, आ, यहां पे कुछ भी नहीं लगाना है क्योंकि दिस इवनिंग लिखा है। दिस इवनिंग से पहले नो प्रीपोजिशन रिक्वायर्ड।
I went to France, मैं फ्रांस गया था लास्ट समर। दिस या लास्ट कोई प्रीपोजिशन की आवश्यकता ही नहीं है। लॉरा वाज बॉर्न, लॉरा का जन्म हुआ था इन 1975, 1975 में उसका जन्म हुआ था। ईयर आया तो इन लगाया। व्हाट आर यू डूइंग, क्या कर रहे हो? एट द वीकेंड, वीकेंड पर क्या कर रहे हो? दोस्तों याद होगा वीकेंड के लिए लगाया था at the weekend. I phone Robert, मैं फोन करता हूं एवरी संडे। दिस हो गया या एवरी हो गया, इनके आगे लास्ट हो गया, नेक्स्ट हो गया, कोई प्रेपोजिशन की जरूरत नहीं है। शैल वी प्ले टेनिस, क्या हम टेनिस खेलें नेक्स्ट संडे, कोई प्रेपोजिशन जरूरत ही नहीं है। I can't go to the party, मैं पार्टी नहीं जा सकता, कब? ऑन संडे, संडे को, ऑन संडे, ऑन का याद रखेंगे आप लोग। I am going out, मैं बाहर जा रहा हूं। I will be back in an hour, एक घंटे में आ जाऊंगा, फ्रॉम नाउ, अभी से लेके, है ना। I don't often go out, मैं तो जाता ही नहीं हूं एट नाइट, रात्रि को कौन जाए भाई। दोस्तों यहां पे आपने देखा कि किस तरीके से, कितने प्यारे तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने देखे सारे के सारे, जितने सारे हो सकते हैं सारे के सारे प्रेपोजिशन, समय से पहले क्या प्रेपोजिशन लगता है, कैसे हम चीजों को देखते हैं, मजा ही आ जाता है। दोस्तों इसी चैनल पे एसपी बख्शी, अगर आप कंपटीशन की अच्छी प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो एसपी बख्शी की एक किताब है ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश, वो भी हम करवा रहे हैं। मैथ्स की दो बुक्स कह दीजिए या तीन बुक्स कह दीजिए, आर एस अग्रवाल हिंदी में, आर एस अग्रवाल इंग्लिश में, राकेश यादव क्लास नोट्स, ये सारी चीजें हम यहाँ करवा रहे हैं। बिल्कुल आप हमारे साथ बने रहिए इसी चैनल पे, आपके प्यारे चैनल पे जिसका नाम है Digital Tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.